हलो गुड मॉर्निंग और आप लोग कैसे हैं मैं आप लोग का बहुत जिल से शुक्र गुजार हूँ और ठेंक्यू हूँ अपने सभी जो सब्सक्राइब मेरे चैनल को किये हुए हैं और मेरे यूटूब को जो लाइक एंड कमेंट्स करते हैं उन सभी मेरे सब्सक्राइबर को ठेंक्यू और यह सब बाते को मैं एक तरफ करके अपनी जो वेकंसी है बहरें की वो मैं आप लोग को बता देता हूं जो एक्षुली बहरें की वेकंसी चल रही है इस वक्त अबाकी आफिस का नाम तो आप लोग जानते हैं दजहरा माईन पावर आफिस का नाम है लखना ठास्ड़ में उसमें सेलरी जो री इंडिया की जो इंडेन इस्पिरेंस की अलग लग रही है और जो ररी दिया उसकी अलग यह रोग कि यहीं लादर है यह सब्द हैं मुछ जो How मोमिक जो रहने के लिए लोग एता है खाना नहीं रहता बहरेन के लिए जूस मेकर, सेंड़िच मेकर और सलेट मेकर यह बहरेन के लिए चाहिए तो तकरीबन उसकी ड्यूटी जो है होटल की वारा गंटा ड्यूटी रहने के लिए रूम है, खाना है, अकुमेटेशन है यह सब वो कमपनी प्रोवाइट करेगी, ठीक है, तो इसमें वही बंदा अप्लाई करे या कॉल करे कॉल तो कोई भी कर सकता है जिसको नहीं सवनियाता, वो भी फोन करके मुझसे पूर सकता है कि सरीए कि क्या है इसमें वही बंदा का सप्लाई अप्लाई हो सकता है जो बंदा इसमें काम के बारे में जानकारी रखता होगा कुकिंग के बारे में जो सेलेट में करका होता है Emunium Cladding Emunium Cladding Actually वह जो विंडोज बनते हैं Alamunium के दरवासी जीसे जी होते हैं Alamunium का जो काम किया होगा उनके लिए तो उनकी सहलिормने तकी सट करीबं 120-130 जिनार वाँ Central की तो사 music खाना अपना खुद का है Do जिये बैहरान के लिए है और बहरेनी के लिए एंबोर्डरी चीए हैंड एंबोर्डरी जो हास एंबोर्डरी का काम करते हैं उनके लिए उनकी भी सैलली 120 दिनार 130 दिनार मतलब लगा रहा है कफील और दो साल का ये जितने में सब दो दो साल के वीजे हैं इसको आप और आगे बढ़ा सकते हैं दो साल के बाद काउंटर जब खतम होगा तो या आपके उपर रहागा कि आप बढ़ा होगे या इसको खतम करके आजाओगे ठीक हैंबोर्डरी मेंन का जो मैं बता रहा था उसकी सैलली 130 दिनार है 120 दिनार है इस तरीके सैलली लगेगी 10 घंडा ड्यूटी है रहने के लिए रूम है और कंपनी सब कुछ देगी अकामा देगी इंसुरेंट देगी पूरा सिस्टमट देगी खाना सिर्फ आपको अपने हाल से बना के खाना रहेगा और मॉमोज जो आज़कल फाशपूर्ड में जब काम की होंगे तो उनको पता है मॉमोज क्या होता है मॉमोज बनाने आना चाहिए एक लेकंसी है उसमें सैलरी मॉमोज की है चाइनिस कुक की है ये दोनों के काम आएगा तो उनका इंटर्वी होगा उनका सेलेक्शन हो जाएगा जो भी बनता इस काम में इंटरेस्टेड है मॉमोज के बनाना आना चाहिए चाइनिस बनाना चाहिए उसका सेलेक्शन फटाफट होगा और बहरेन का वीजा तकरीबन एक मेहना लगता है वीजा आने की यानि 20 से 25 दिन का प्रोसेस रहता है ठीक है साइनिंग बोर्ड साइनिंग बोर्ड वो बोर्ड होता है जिस पर डिजिटल बोर्ड बना रहता है जो आप देखते होंगे कि शॉप के ओपर डिजिटल जो बोर्ड होते है उसको साइनिंग बोर्ड बोला रहता है उसमें वेल्डर चाहिए जो इसमें काम किया होगा वेल्डर साइनिंग बोट का वो बंदा इसमें अपलाई करेगा उसकी सेरली इंडियन एक्सपिरियंस की सेरली देगा एक सो बीज दिनार आठ गंटा रहने के लिए रूम अकुमेटेशन सब रहेगा अकामा रूम बलदिया काड सब बना के देगा सिर्फ खाना अपना रहेगा इसमें और टाइम भी रहेगा आपको बहरें के लिए टेलर माश्टर चाहिए टेलर मास्टर जो हो उसकी सेरलरी यह अच्छी लग रही है, मगर वो बशर्ते उसको सब कटिंग आनी चाहिए, तो जो भी बंदा कटिंग में माश्टर हो, सिलाई में माश्टर हो, वो हमसे संपर्क करें, हमें कॉल करें, हम आज काज इसका इंटर्वीव कराएंगे, सेलक्शन कराएंगे, मेडिकल पे उसको वीजा लगाएंगे, ठीक है, यह बहरीन के लिए था, और बहरीन ही के लिए मुझे ड्राइवर चीए, जो कंपनी के ड्राइवर है, लो कंपनी उसको हाईर करेंगी, उसकी सेली डेड़ सो दिनार है, दस से बारे गंटे की ड्यूटी है, महने में दो छुटी है, रहने के खाना अपना है, और कंपनी आपको कामा और लाइसेंस यह सब रिन्यूल करके देगी, बशर्त कि आपके पास लाइसेंस किसी गल्फ कंट्री का होगा, और तब ही उसमें अपलाई कर सकते हैं, सीविल सूपरवाइजर चाहिए, सीविल सूपरवाइजर में आपका जो इसा पहले देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप भरोसा हम पे करोगे, तो हम तभी टिकेट निकाल के देंगे, तो इसमें बहुत परिशानी आती है, कि हम टिकेट निकाल दिये, उनके समझ में आया है, वापस कर दिये, तो टिकेट लेके हमें अपने दूसरे बंदे को द दाल के दूँगा, तो फिर वो मेरा आगे का पैसा वसा जो भी रहेगा, वो सिस्टम, इमिरिगेशन, इमिरिगेशन आप फून कर सकते हो, इस दर मेरा इमिरिगेशन करवाना है, और एक से डेड़ हफते, यानि एक हफते के अंदर, इंशालला, इमिरिगेशन हम करके आप मेरी वीडियो लोगों को समझ में आती हो, तो मैं यह चाहता हूँ कि लोग मेरी वीडियो आगे बढ़ाएं, ताकि इससे लोग और फायदा और इसका सही लोगों तक पहुचे जिसको अपना विदेश में जाना हो, और बाकी कॉन्टेक्ट नंबर हमारा नीचे लिखा रह और धन्यवाद सभी हमारे हिंदु, हिंदुस्तान के वासियों को, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत